Hi guys, this is me Anand Jha और आज हम देखेंगे Trigonometry के अंदर lecture number two. So in lecture number one मैंने आप लोगों को बहुत सारी बातें बताई और ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज के बहुत इंपॉर्टेंट फॉर्मूले बताए जो इस पार्ट में हम क्वेश्चंस के ऊपर अप्लाई करेंगे। ओके, सो स्टार्ट करते हैं कुछ बेसिक्स बातों के साथ और क्वेश्चन की तरफ मूव करेंगे। ओके, सो अपना नोटबुक निकाल लीजिएगा और टाइप वन से स्टार्ट करेंगे। सबसे पहले थोड़ा सा हम फिगर की तरफ डील करते हैं, ठीक है। तो देखो ये जो हमारा एक राइट एंगल ट्रायंगल होता है, ठीक है ठीक है, इसके अंदर हमें पता है कि ये परपेंडिकुलर होता है, ये बेस होता है और ये हाइपोटेन्यूज होता है। अब मान लेते हैं ये हमारा एक ट्रायंगल है M N R, okay, M N R, this angle is theta, no problem. अब ये बताओ कि पाइथागोरस रूल के अकॉर्डिंग क्या होता है। पाइथागोरस रूल के अकॉर्डिंग ये होता है कि हम बोलते हैं कि हाइपोटेन्यूज का square is equals to perpendicular का स्क्वायर प्लस बेस का स्क्वायर, बेसिक है ये, ओके। अब यहां पर देखो, अगर मैं साइड के हिसाब से लिखूं तो साइड के हिसाब से क्या लिखूंगा बच्चों, this is hypotenuse, so this is M R का square is equals to P, perpendicular is M N का square plus base is what, N R का स्क्वायर, ठीक। आप इसे कुछ भी लिख सकते हैं, आर एन लिखिए या एन आर लिखिए, no problem. So this is basic Pythagoras rule, ठीक है। हमें बेसिक पाइथागोरस रूल अप्लाई करना भी आना चाहिए। तो एक छोटे से क्वेश्चन से सबसे पहले हम पाइथागोरस रूल देख लेते हैं। मान लीजिए कि ये हमारा एक राइट एंगल ट्राइंगल है, ये हमें तीन दिया हुआ है, ये हमें चार दिया हुआ है, ठीक है। थोड़ा रिवीजन हो जाएगा, अगर आप लोगों को आता है तो आप आगे स्किप आउट कर सकते हैं, ओके। और मान लीजिए ये ए, ये बी और ये सी है हमारा। हमें इस ट्राइंगल में क्या निकालना है, ए सी। हमें क्या फाइंड आउट करना है, ए सी, या आप बोल सकते हैं कि हमें हाइपोटेन्यूज फाइंड आउट करना है। तो कैसे करेंगे, बेसिक पाइथागोरस रूल अप्लाई करेंगे। बेसिक पाइथागोरस रूल क्या कहता है कि ए सी का square is equals to A B का स्क्वायर प्लस बी सी का स्क्वायर। I hope कि आप लोगों को दिखाई दे रहा होगा, मैं थोड़ा छोटा लिख रहा हूं, don't worry about that, आप जूम कर सकते हैं, ठीक है। थोड़ा ऑप्शन होता है यूट्यूब पे डबल क्लिक करके। सो ए सी का square is equals to A B का स्क्वायर प्लस बी सी का स्क्वायर। Now A सी का स्क्वायर, ए सी का square is equals to A B, A B is what, three, so three का square plus B C, B C is what, four, four का square. Now A C square is equals to three का स्क्वायर नाइन होता है एंड फोर का स्क्वायर सिक्सटीन होता है। अगर हम आगे देखें तो ए सी का स्क्वायर is equals to हो जाता है nine and sixteen is equals twenty five. यहां से जब हम स्क्वायर हटाएंगे तो बच्चों देखो इधर रूट लग जाएगा, क्या लग जाएगा, square root, okay. So A C is equals to under root of twenty five. Now A C is equals to under root twenty five is equals to five, and जो भी यूनिट हो, यानी मैंने यूनिट नहीं लिखा है सिंपली, तो यहाँ अगर मीटर लिखा है तो मीटर लिखिए, सेंटीमीटर लिखा है तो सेंटीमीटर लिखिए। तो ये आ गया आपके पास फाइव, ठीक है। ये आपको याद भी करना है। अगर ऐसा कोई ट्रायंगल बनता है तो इसका मतलब हो गया कि एंगल थर्टी सेवन और फिफ्टी थ्री है, वो अभी आप लोगों को इलेवेंथ क्लास में रटाया जाता है बेसिकली। तो ये बेसिक पाइथागोरस रूल था जो आपको याद होना चाहिए और करना भी आना चाहिए, ठीक है। इसके बिना एक्सरसाइज एट पॉइंट वन के क्वेश्चंस आप सॉल्व नहीं कर सकते हो, तो थोड़ा प्रैक्टिस कीजिएगा अगर आपको नहीं आया हो तो। और मेरा काम था ये चीज सिखाना, तो मैंने आपको सिखा दिया। ओके, अब आगे देखिए एक और इंपॉर्टेंट, ये पॉइंट्स आपको जरूर नोट डाउन करने अपने कॉपी में, क्योंकि notes is most important. Now second point is what, कि अगर आप एक राइट एंगल ट्राइंगल की बात करते हैं तो उसके अंदर दो एक्यूट एंगल होते हैं, है ना। ये दो एक्यूट एंगल होते हैं, मान लीजिए एक थीटा और ये एक अल्फा, और ये हमारा ए, ये हमारा बी और ये हमारा सी है। ओके, तो ध्यान से देखो, इस ए बी सी में अगर ये P है, ये हमारा बेस B है, इसे छोटे b से लिख देता हूं, और ये हमारा हाइपोटेन्यूज है, इसे स्मॉल h से लिख देता हूं, ठीक है, ये थोड़ा स्मॉल पीस, नो प्रॉब्लम। अब ध्यान से देखो, अगर मैं आपसे कहता हूं कि साइन थीटा, बच्चों साइन थीटा, तो साइन थीटा किसके बराबर है? This is always perpendicular upon base, no problem, ये फॉर्मूला फिक्स है। लेकिन यहां पर चीजें देखो कि ये जो थीटा है, यानी ये जो एंगल है, अगर ये चेंज हो जाए, क्या हो जाए? चेंज हो जाए, ठीक है, मोस्ट इंपोर्टेंट पॉइंट है, क्वेश्चन आता है। अगर ये चेंज हो जाए, मान लो मैं कहता हूं साइन अल्फा, तो क्या फॉर्मूला होगा? तो formula is same, perpendicular upon base, but the side is change, लेकिन साइड क्या है? चेंज हो जाएगा। तो फॉर्मूला सेम रहेगा लेकिन साइड चेंज हो जाएगा। जैसे अभी ध्यान से देखो क्या है कि फॉर this theta, ये थीटा है, तो इस थीटा के लिए परपेंडिकुलर हमारा ए बी है और बेस हमारा बी सी है। लेकिन जब मैं साइन अल्फा की बात करता हूं बच्चों, इस अल्फा की, तो ये फिगर नब्बे डिग्री जो है ना, वो क्या हुआ? घूम गया। नब्बे डिग्री क्या हुआ? घूम गया। जब ये नब्बे डिग्री घूमेगा तो कुछ नहीं होगा, ये फिगर आपको कुछ ऐसा डील करता हुआ दिखाई देगा, ठीक है। अब ये हमारा बी हो गया, ये हमारा सी हो गया और ये हमारा ए हो गया। तो अब ध्यान से देखो, this is perpendicular, this is base and this is hypotenuse. Hypotenuse देखो यहां पर भी ए सी है, यहां पर भी ए सी है, हाइपोटेन्यूज चेंज नहीं होता। चेंज क्या होता है? जो पहले परपेंडिकुलर था वो अब बेस हो चुका है, जो पहले बेस था वो अब परपेंडिकुलर बन चुका है, और ये एंगल अब अल्फा हो चुका है और ये एंगल अब थीटा हो चुका है। मैंने क्या किया, बस कुछ नहीं, इसको ऐसे नब्बे डिग्री घुमा दिया, ठीक है, क्या किया, ऐसे नब्बे डिग्री घुमा दिया। अब इसमें शॉर्ट ट्रिक क्या है, शॉर्ट ट्रिक कुछ भी नहीं है। जब ये एंगल होगा तो सारा फिगर का जो भी साइड है सेम होगा, लेकिन जब ये वाला एंगल हम डील करेंगे तो कुछ नहीं है, जो परपेंडिकुलर आप लिख रहे हो उसे बेस की जगह लिखो और जो बेस है उसे परपेंडिकुलर की जगह लिखो, कुछ नहीं। जैसे यहां पर देखो साइन थीटा था तो मैंने perpendicular A B A B लिखा, जो बेस था बेस उसे बी सी, फिगर में बी सी है तो मैंने बी सी लिखा। लेकिन जब मैंने अल्फा पे डील किया, यानी जब मैंने एंगल अल्फा रखा तो क्या हुआ, तो ध्यान से देखो उस टाइम जो परपेंडिकुलर है वो इसकी बजाय क्या हो जाएगा ये, यानी जो परपेंडिकुलर था अब वो बेस हो गया, तो यहां पर हम क्या लिखेंगे बी सी, और जो हमारा बेस था वो परपेंडिकुलर हो गया है तो बेस की जगह अब हम परपेंडिकुलर वाली वैल्यू लिखेंगे यानी ए बी लिखेंगे। ओके, तो ये हमारा कुछ बेसिक पॉइंट था जिसे आपको याद रखना है कि जब ये वाला एंगल होगा तो सारी चीजें सेम है, जब ये वाला एंगल होगा तो बस कुछ नहीं करना, जिसे परपेंडिकुलर मान रहे थे उसे बेस मान लेंगे, जिसे बेस मान रहे थे उसे परपेंडिकुलर मान लेंगे। ओके, ये दो पॉइंट थे जो मुझे आपको बताना था। सेकंड, इसके बाद थर्ड पॉइंट जो मोस्ट इंपोर्टेंट है, जो आपको कहीं नहीं कोई बताएगा, मैं बता रहा हूँ, ठीक है, और आपको सीखना है, जो आपको इलेवेंथ में क्वेश्चन सॉल्व करने में हेल्प करेगा। बस छोटा सा पॉइंट है, ठीक है, और इससे आप आसानी से बड़े बड़े क्वेश्चंस भी सॉल्व कर सकते हो। देखो क्या है कि मान लो कि ये एक राइट एंगल ट्राइंगल है, ओके, अगर मैं मान लेता हूं कि हाइपोटेन्यूज की लेंथ एल है, ये बी, ये सी और ये सी हो गया, ठीक, ये एक राइट एंगल हो गया, ये एंगल थीटा हो गया। अब यहां पर ध्यान से देखो बच्चों, अगर ये एल है, क्या है एल, तो ये जो है ना ये होगा एल साइन थीटा और ये हो जाएगा एल कॉस थीटा। अब मैंने कैसे किया ये देखिए आसानी से। देखो अगर मैं लिखता हूं साइन थीटा तो आप क्या लिखोगे, आप लिखोगे परपेंडिकुलर अपॉन बेस, यानी एसी अपॉन में B C, okay sorry perpendicular upon में hypotenuse, not base, perpendicular upon hypotenuse यानी A B, okay no problem. अब देखो sine theta is A C upon A B, अब यहां पर मुझे निकालना क्या है एसी, तो भाई ठीक है एसी की जगह एसी रहने दिया, साइन थीटा की जगह साइन थीटा रहने दिया, एसी की जगह एसी। अब एबी किसके इक्वल है, एल के इक्वल। अब ये एल कुछ भी हो सकता है, आपको कोई लेंथ पी दिया हो सकता है, एम एन क्यू, या कोई वैल्यू दी हुई हो सकती है दो तीन चार या पांच। तो मुझे सिंपली यहां से एसी कैसे मिलेगा, ये इसके साथ मल्टीप्लाई हो गया, ये हो गया एल साइन थीटा। देखिए क्या यही चीज है ये। अब यहां पर देखो मैं कॉस थीटा किसके बराबर लिखूंगा, कॉस थीटा लिखूंगा मैं बीसी अपॉन में हाइपोटेन्यूज एबी। कॉस थीटा को कॉस थीटा रहने दूंगा, B C की जगह मैं B C ही लिखूंगा, ठीक है, क्योंकि मुझे इसे फाइंड आउट करना है, बट मैं ए बी की जगह L लिखूंगा, तो B C is equals to हो जाएगा L cos theta. B C की जगह क्या लिखूंगा, L cos theta. Okay, क्या ये चीज यही है? बिल्कुल यही है, ठीक है। तो ये कुछ फॉर्मूले हैं जो आपको डायरेक्टली सॉल्व करने में हेल्प करेगा, ठीक है, तो आप आसानी से सॉल्व कर सकते हैं। इसे तब हम सॉल्व करेंगे जब हम एंगल्स के वैल्यूज याद करेंगे, लाइक साइन थर्टी की वैल्यू क्या होता है, कॉस थर्टी का वैल्यू क्या होता है। तो मैंने अभी इसे आपको स्टार्टिंग में पढ़ा दिया। अब एक और चीज देखो, ये किस तरह के क्वेश्चन सॉल्व करने में हेल्प करता है। मान लो कि ये कोई एक लाइन है पांच मीटर का, ठीक है, पांच मीटर का, ये एंगल थर्टी दिया हुआ है, क्या दिया हुआ है, थर्टी। तो देखो सिंपली आप क्या कह सकते हो कि ये जो है ना, ये हमारा है फाइव कॉस थर्टी और ये क्या है फाइव साइन थर्टी। अब मैं इसको अगर ऐसे बनाता हूं राइट एंगल ट्राइंगल के हिसाब से, तो ध्यान से देखो, अगर आपने एक राइट एंगल ट्राइंगल ऐसे कुछ बना रखा था, ठीक है, या आपने राइट एंगल ट्राइंगल ऐसे कुछ बना रखा है, ये एंगल आपने थर्टी लिया, तो बच्चों बताओ ये क्या होता, अगर ये एल होता तो ये होता एल कॉस थर्टी डिग्री, होता कि नहीं होता, और ये क्या होता एल साइन थर्टी डिग्री, होता कि नहीं होता, बिल्कुल होता। तो यही चीज है, ये फर्क है, ठीक है। अब अगर हमें कॉस थर्टी की वैल्यू पता हो, साइन थर्टी की वैल्यू पता हो, तो हम आसानी से ये निकाल सकते हैं और ये निकाल सकते हैं। क्या ये चीज यही है, यानी पैरेलल ही है ना। आप ध्यान से देखो, यहां से अगर आपने ड्रॉ किया तो जो ये चीज है क्या वो यही है, क्या ये चीज यही है, या ये चीज ये भी मान सकते हैं। तो ये सब चीजें हैं जिसे आपको मैं सिखा रहा हूं और बहुत इंपॉर्टेंट चीजें मैं आपको बता रहा हूं। आप देखिए trigonometry के लेक्चर्स यूट्यूब पर, ठीक है, मैं बोलता हूं आपको कि ये चीजें आपको कोई नहीं बताएगा और ये चीजें जो मैंने आपको बताई है ये आप लोगों को बहुत सारे क्वेश्चन सॉल्व करने में हेल्प करेगा क्लास इलेवेंथ में, अगर आप साइंस लेकर के पढ़ते हो तो, ठीक है। चाहे आप मैथ्स लेकर के ना पढ़ो बेशक, फिजिक्स में आपको हेल्प करेगा, फिजिक्स बिना मैथ के होगी नहीं, ठीक है। आप एन डी ए की तैयारी करो, नेवी की तैयारी करो, चाहे आप कॉमर्स में विथ मैथ पढ़ो, ठीक है। तो ये सारी चीजें जो है वो आपको हेल्प करेगा। या आप कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी करते हो उसमें trigonometry बहुत इंपॉर्टेंट होता है। तो trigonometry में ये कुछ तीन पॉइंट्स थे जो मैंने आप लोगों को बताए जो इंपॉर्टेंट है। अब देखिए क्वेश्चन किस तरह से आएगा। क्वेश्चन सबसे पहला क्वेश्चन सिंपल आता है आप लोगों को कि ये एक राइट एंगल ट्राइंगल दिया हुआ है, ये आप लोगों को तीन दिया हुआ है, ये आपको चार दिया हुआ है, ये ए है, ये बी है और ये सी है। आपको बोलेगा कि फाइंड फाइंड ऑल, मान लीजिए फाइंड ऑल Trigonometric ratio. Okay, trigonometric ratio. तो आप कैसे फाइंड आउट करोगे, कुछ दिक्कत नहीं है। आपको सबसे पहले क्या करना है, आपको चेक करना है कि मुझे इसमें सारी साइडें गिवन है या नहीं। तो आप देख रहे हो आपको परपेंडिकुलर गिवन है, बेस गिवन है और हाइपोटेन्यूज गिवन नहीं है। तो सिंपली हाइपोटेन्यूज क्या हो जाएगा, फाइव। कैसे निकालोगे, अब पहला स्टेप क्या लिखोगे, अप्लाई पाइथागोरस रूल। सबसे पहले पाइथागोरस रूल अप्लाई करोगे और हाइपोटेन्यूज निकालोगे, फाइव आएगा। जस्ट हमने अभी स्टार्टिंग में ही ये सॉल्व किया था। ओके, जैसे ही आप इसे अप्लाई कर दोगे तो उसके बाद आपको क्या करना है, अप्लाई पाइथागोरस रूल के बाद आपको क्या करना है, कुछ नहीं, सिंपली लिखना है साइन थीटा। तो साइन थीटा लिखने के बाद आप क्या करोगे, लिखोगे परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेन्यूज। उसके बाद आप परपेंडिकुलर क्या है यहाँ पर ए बी, तो आप लिखोगे ए बी, और हाइपोटेन्यूज क्या है यहाँ पर ए सी, तो आप क्या लिखोगे ए सी। No problem. अब यहाँ पर देखो sine theta is equals to आप क्या लिखोगे ए बी। ए बी की वैल्यू क्या हो गई थ्री और ए सी की वैल्यू क्या हो गई फाइव। ओके, तो यहाँ पर आपने साइन थीटा निकाला है। ऐसे ही आप क्या निकालोगे कॉस थीटा। तो cos theta is equals to हो जाएगा बेस यानी बी सी अपॉन हाइपोटेन्यूज हो जाएगा आपका ए सी। तो बी सी की जगह क्या लिखोगे आप फोर एंड ए सी की जगह आप क्या लिखोगे फाइव। ऐसे ही आप टेन थीटा, टेन थीटा किसके इक्वल होता है परपेंडिकुलर, परपेंडिकुलर है यहाँ पर ए बी और बेस, बेस है हमारा बी सी। तो देखो ए बी की वैल्यू है थ्री एंड बी सी की वैल्यू है फोर। ऐसे ही आप इसका रिवर्स कर दोगे, रिवर्स क्या है कोसेक थीटा, तो कोसेक थीटा हो साइन का उल्टा यानी फाइव बाय थ्री, कॉस का उल्टा होता है सेक थीटा, तो सेक थीटा हो जाएगा हमारा five by four and tan का उल्टा होता है कॉट थीटा, इसका उल्टा हो जाएगा फोर बाय थ्री। तो टोटल सिक्स ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज आपने निकाल लिए। ओके, कोई प्रॉब्लम नहीं। अभी इसी में देखो सेकंड टाइप ऑफ क्वेश्चन क्या पूछेगा, ऐसा क्वेश्चन तो आएगा इसी में। देखो सेकंड टाइप में आपको बता रहा हूं। पहला तो वही है कि पाइथागोरस रूल अप्लाई करना है। मान लो आपसे पूछ देता है साइन सी बताओ और साइन ए बताओ, फिर आपसे पूछ सकता है कॉस सी बताओ एंड कॉस ए बताओ, या आपसे पूछ सकता है टेन सी बताओ या टेन ए बताओ, या आपसे कॉट पूछेगा सेक पूछेगा, पर इन तीन से आप सीख सकते हो। देखो अगर आपसे साइन सी पूछता है तो सी का क्या मतलब है, this C this A this is angle, यानी यहां सी पर एंगल बन रहा है और इसमें ए पर एंगल बन रहा है, यहां सी पे एंगल बन रहा है, यहां ए पे, यहां टेन में सी पे एंगल बन रहा है, इस टेन में ए पे एंगल बन रहा है। तो मैंने आपको स्टार्टिंग में ही चीजें बताई कि जब एंगल चेंज होता है तो कौन सी साइडें चेंज होगी, परपेंडिकुलर और बेस। तो देखो जब हम साइन सी निकालेंगे तो साइन सी के लिए एंगल तो यहीं पर है, तो इसके लिए परपेंडिकुलर ए बी ही रहेगा और हाइपोटेन्यूज तो चेंज ही नहीं होता, तो वो ए सी ही रहेगा। तो साइन सी की वैल्यू डायरेक्टली निकल जाएगी, A B is three and A C is what five, no problem. लेकिन अगर मैं साइन ए निकालता हूं तो कुछ नहीं है, बस जो परपेंडिकुलर मैं ले रहा था अब वो बेस बन चुका है, तो अगर मैं ए बी लूंगा तो वो तो बेस बन गया, तो जो बेस है यानी जो बेस है बी सी, अब वो परपेंडिकुलर है। क्यों? क्योंकि ए के केस में ए के सामने वाली साइड परपेंडिकुलर है यानी बी सी, तो ये हो गई भाई बी सी, ठीक है, और अपॉन हाइपोटेन्यूज हो गया ए सी, ठीक है। आप ऐसे भी याद रख सकते हो, एंगल के सामने वाली साइड क्या है, परपेंडिकुलर, एंगल के सामने वाली साइड क्या है, परपेंडिकुलर। ओके, सो यहां पर आपको कुछ नहीं करना, sine A is equals to क्या लिखना है, बी सी, और B C is equals to what, four, B C is equals to what, four, and A C is equals to five, ठीक है, and A C is equals to five. तो आप ध्यान से देखो, साइन सी है three by five and sine A है फोर बाय फाइव। ऐसे ही सिंपली अगर मैं कॉस सी लिखूंगा तो कॉस सी के लिए बेस तो फोर रहेगा और हाइपोटेन्यूज फाइव रहेगा, लेकिन अगर मैं कॉस ए निकालूंगा तो कॉस ए के केस में परपेंडिकुलर जो बेस है, जो बेस है बी सी, अब ये बेस नहीं रहा, अब बेस क्या हो चुका है, जो पहले परपेंडिकुलर था यानी ए बी, तो ये थ्री और हाइपोटेन्यूज हो गया फाइव। ओके, ऐसे ही अगर मैं टेन सी निकालूंगा तो tan C is perpendicular upon base directly three by four, but जब मैं टेन ए निकालूंगा तो उल्टा हो जाएगा। क्या उल्टा हो जाएगा, जो पहले परपेंडिकुलर था वो अब क्या बन चुका है, बेस, जो पहले बेस था वो परपेंडिकुलर, तो चार ऊपर आ जाएगा और तीन नीचे आ जाएगा। कोई प्रॉब्लम नहीं, एंगल चेंज होने से सिर्फ क्या चेंज होगी, परपेंडिकुलर और बेस। तो ये दो टाइप के क्वेश्चंस जो मैंने आप लोगों को इस पार्ट में कराए। इसके बाद मिलते हैं अगले पार्ट में जिसमें और टाइप ऑफ क्वेश्चन देखेंगे। Then in the end आप तीन पार्ट को देखने के बाद एक्सरसाइज एट पॉइंट वन खुद से सॉल्व कर सकते हो, एंड मैं भी आप लोगों को exercise number eight point one solve करवाऊंगा। ओके गाइज, I hope आप लोगों को पसंद आया हो, तो चैनल को सब्सक्राइब करो, वीडियो को लाइक करो, एंड thank you guys.